omshanti. बाप दादा ने हम सभी को निमित्त दादियों के, लेकिन साथ में हम भी साथी है बाबा के। तो बाबा ने याद प्यार दी, लेकिन बाबा ने कहा कि सोने चांदी रत्नों की सजी हुई थाली, थालियां, थाली नहीं थालियां, याद प्यार की भर के सभी स्वीकार करें। तो आपने किया, स्वीकार हुआ? थालियां सामने आ रही है, याद प्यार की आ रही है। तो बाबा ने कहा मेरे राइट हैंड बच्चे कार्य तो कर ही रहे हैं और करना ही है और करना ही क्या है। तो बाबा ने कहा इस वर्ष विशेष क्या लक्ष्य रखेंगे? तो बाबा ने इशारा दिया है कि स्नेह में तो सभी पास है भी, और जो भी आते हैं वो भी बहुत अच्छा प्यार मिला, स्नेह मिला। ये रिपोर्ट अच्छी रिपोर्ट, ये तो सब समाचार सुनते हैं सुनाते हैं। लेकिन बाबा ने कहा कि वर्तमान समय इस वर्ष बच्चों को विशेष स्नेह और शक्ति दोनों का बैलेंस जो है वो रखना। सिर्फ स्नेह भी नहीं, सिर्फ शक्ति भी नहीं, लेकिन दोनों का बैलेंस, इसकी अभी आवश्यकता है। क्योंकि कोई न कोई शक्ति के कमी के कारण ही जो भी समस्याएं आती है उसका कारण कोई न कोई शक्ति की कमी है। तो बाबा ने ये भी कहा कि जब मैं सर्वशक्तिवान हूं, बाबा को शक्तिवान नहीं कहते हैं, सर्वशक्तिवान कहते हैं। तो बाबा ने कहा बच्चों में भी सर्वशक्ति होनी चाहिए।
कुछ समय पहले मुरली भी चली थी, तो बाबा ने कहा कई बच्चे कहते हैं चलो आठ मुख्य शक्तियां लो तो सात तो मेरे में है, एक थोड़ी कम है, तो सात से भी काम चलेगा, सात तो है ना। तो बाबा ने कहा नहीं चलेगा काम। क्यों? कि माया भी जानी जाननहार है, उसको पता है कि इसमें इस शक्ति की कमी है, तो उसका दरवाजा वही होता है, इसीलिए उसी दरवाजे से वो आपको वार करने आएंगी। रिजल्ट क्या होंगी? सात शक्तियां तो है आप में, लेकिन एक शक्ति की कमी वो माया को आवाहन करने का दरवाजा है। तो बार बार युद्ध करते रहेंगे, योगी जीवन नहीं होंगी। क्यों हम ये नहीं कहते हैं कि हम योग लगाने वाले योगी है, लेकिन हम लोगों की चैलेंज है कि हम योगी जीवन वाले। तो जीवन कोई चार घंटे की नहीं होती है, जीवन तो चौबीस घंटे ही जीवन है, चाहे सोए हुए हैं चाहे उठे हुए हैं, कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन हमारी जीवन सदा है। तो योगी जीवन है, इसका अर्थ क्या? चौबीस ही घंटा योग होना चाहिए ना। कई बहनें सोचेंगी बाबा ने एक दो मुरली में कहा है कि आठ घंटे आराम करो, आठ घंटे काम करो, आठ घंटे योग लगाओ कम से कम। लेकिन बाबा ने ये क्यों कहा? इसका अर्थ ये नहीं है कि योगी से भोगी बन जाओ आठ घंटे, नहीं। पावरफुल योग जिसको हम कहते हैं एकदम बीज रूप अवस्था या एकदम फरिश्ता उड़ती कला की अनुभूति, चलो वो बीच बीच में कभी कम भी हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आठ घंटे के योगी आठ घंटे के भोगी, तो उसको योगी कहेंगे क्या? योगी जीवन माना निरंतर। बाबा तो हम लोगों को जब सोते थे ना नींद में, तो भी चक्कर लगा के चेक करता था, और बाबा हमारे सोने से, फेस से चेक करता था कि ये बच्ची कोई जरा सा भी विकार के वश इनकी स्थिति रहती है या बिल्कुल ही योगी जीवन में ये सोई हुई है। वो बाबा कभी-कभी अगर कोई बच्ची को देखता था तो इसमें थोड़े संस्कार थोड़ा मिक्स है, तो बाबा बड़े प्यार से ऐसे बुला के नहीं कहता था तो तुम्हारे में कुछ है क्या विकार, ऐसे नहीं कहता था। या तो मम्मा को इशारा देता था, मम्मा इन बच्ची को ऐसे ही रुआरियान करते पूछना आपके संकल्प क्या चलते हैं। या तो बाबा मुरली में सुना देता था कई बच्चों के ऐसे संकल्प जो चलते हैं व्यर्थ या विकार का थोड़ा सा अंश भी, लगाव भी तो विकार ही है ना। तो बाबा सोने के समय फेस से जानता था। और हमको एक बात याद आती है कि एक महामंडलेश्वरों का जब यहाँ सम्मेलन हुआ था तो एक महामंडलेश्वर था जो बहुत पुराना था, हमारा अच्छा मित्र भी शुरू से ही रहा था। जब कराची में हम लोग थे तो वासवानी जी ने वो पिकेटिंग की थी, उस समय वो साधु भी था, यानी इतने समय का पुराना, और बहुत गालियां दी थी, पिकेटिंग की तो गालियां ही देंगे। तो वो आया था सम्मेलन में, उसने जब यहाँ आके देखा इतनी जवान लड़कियां, कुमारियां, कुमार इतने रहते हैं इकट्ठे, मतलब खाना पीना चलना बोलना तो होता ही है ना हमारा, ऐसे थोड़ी जैसे ये सन्यासी कभी स्त्री का मुंह ही नहीं देखते, ऐसे मुंह फेर के बैठते, ऐसे तो हमारा है ही नहीं, फैमिली है। तो उसने कहा मेरे को फेत नहीं होता कि ये इतनी छोटी छोटी कुमारियां और कुमार इकट्ठे रहते हुए, खाते पीते बातें करते हुए ये ब्रह्मचर्य में रहते होंगे, मुझे नहीं एतबार आता है। नहीं एतबार आता है तो हम क्या उसको समझाएंगे, और तो कुछ कर नहीं सकते। तो उसने क्या किया, रात्रि को अढ़ाई बजे उठा उन्हों कहा पहरे वाले को, मुझे जहां ये कुमारियां और कुमार सोते हैं ना, वहां मुझे चक्कर लगाना है। उसने कहा चक्कर कैसे लगाएंगे, फिर भी महामंडलेश्वर था तो थोड़ा सा उसको साथ में चक्कर लगवाया। जब चक्कर लगा करके पूरा किया तो वो कहता था, दादी दूसरे दिन दादी मिली थी, दादी के बिल्कुल पाँव में पड़ गया, जैसे दंडवत प्रणाम करते हैं ना ऐसे। कहा माँ मुझे माफ करो, माँ मुझे माफ करो। दादी ने कहा नहीं भैया उठो, ऐसे हमारे पास पाँव कोई नहीं पड़ता, तुम उठो, क्या कहना है। कहा मुझे माफ करो, मैंने बहुत समय से जो गालियां देनी थी वो दी है, अभी मुझे माफ करो। दादी ने कहा बाबा ही माफ करता है, जैसे हम लोग बोलते हैं। तो उसने सुनाया दादी को कि देखो मेरे को शंका थी, लेकिन हम लोग हर एक के सोने से ही समझ जाते हैं कि ये किस वृत्ति से सोए हुए हैं। तो मैंने चक्कर लगाया तो मुझे निश्चय हो गया कि सचमुच ये कुमार और कुमारियां पवित्र रहती हैं। मुझे अपना अनुभव करने के बाद निश्चय हुआ, इसीलिए मैं माफी मांग रहा हूं। मुझे संशय भी आया, लेकिन मैं अभी माफी मांगता हूं और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि जितनी मैंने गालियां दी है उतनी जहां भी अभी मैं जाऊंगा तो आपकी महिमा करूंगा। ये उसने शब्द बोले। तो देखो, यानी सोने के समय की वृत्ति भी हमारे फेस में आती है। अगर कोई फालतू बातें सोच सोच के, फालतू जो काम की नहीं है वो सोता है तो उसके फेस से भी मालूम पड़ता है। और बाबा तो हमारी बहुत चेकिंग करता था, लेकिन इस साधु ने भी कहा तो मैं इससे हम लोग जान लेते हैं। तो रात्रि को सोते समय भी अगर हमारी वृत्ति जो है वो बहुत योग युक्त है। और बाबा तो कहता ही है जब सर्व संबंध मेरे से ही है तो मेरे साथ ही सो ना, अकेले क्यों सोते हो? बाबा के साथ तो सो सकते हैं ना, एक ही खटिया पर दोनों ही सो सकते हैं, उसके लिए अलग खटिया डबल बेड नहीं चाहिए, क्योंकि अशरीरी है वो तो।
और आपके साथ होगा बाबा तो आपकी नींद कैसे होंगी? बाबा के गोदी में सो जाओ तो कैसी नींद होंगी? और हम लोग जब छोटे थे तभी की हिस्ट्री मुझे याद आती है कि हम लोग एक ही हाल था, तभी तो बहुत छोटे थे, नौ आठ दस वर्ष के शुरू शुरू की। तो एक ऊपर के मंजिल में हाल होता था जो अस्सी खटिया पड़ जाती थी एक ही हाल में। तो हम लोगों को बाबा ने शहजादों के माफुक तो पाला। तो हमारी जो दो प्रकार की ब्राह्मणियां होती थी, एक तो पढ़ाने वाली, एक हमारे शरीर के कपड़े मालिश करना और पेस्ट ब्रश वगैरह जो भी ये चीजें हैं उसकी संभाल करने वाली, दो होती थी ब्राह्मणियां। तो हम लोगों को पेस्ट भी लगानी नहीं पड़ती थी, पेस्ट भी ब्रश में हमारे वो जो होती थी ना वो लगा के आएंगी, कपड़े भी रख के आएंगे, हम जाके नहा के आएंगे, बस ब्रश करके साबुन लगा के आएंगे। तो ऐसे बाबा ने हमारी पालना की थी। तो ऊपर जब रात्रि को हम सोते थे ना तो मच्छरदानी लगाते थे, एक एक खटिया पर मच्छरदानी होती थी। तो हमारी जो ब्राह्मणी संभालने वाली होती थी वो पहले ही जाके वो टार्च से देखती थी कोई मच्छर तो नहीं है, फिर वो टार्च से देख करके सारी बंद करके आती थी, मच्छर नहीं जाए। और फिर हम लोगों को रात की ड्रेस वगैरह में तैयार करके हाथ मुंह धुला के फिर हम ऊपर जाते थे सोने के लिए। तो जो हमारी साथी होती थी, ब्राह्मणी को साथी कहो, जो होते थे ना वो एक एक को मच्छरदानी खोल के उसमें बिठा के फिर बंद कर देती थी, क्यों कभी भी मच्छर आ सकते हैं। तो सभी को एक एक को वो मच्छरदानी के अंदर हम बैठ जाते थे। तो बिल्कुल ऐसे सीन लगती थी जैसे मंदिर में मूर्तियां बैठ गई, लगेगा ना ऐसे। तो तीन लाइन में होती थी, तो एक दो को भी देख सकते थे ना कैसे सीन लगती है। फिर हमारा नियम था बाबा का, बहुत अच्छी पॉइंट बाबा सुनाता था। बाबा कहता था इस समय तुम अपने को शंकर समझो, मास्टर शंकर। शंकर क्या करता है? विनाश करता है ना। तो तुमने इस दिन का विनाश किया, दिनचर्या खत्म हुई ना दिन की।
तो शंकर बन के इस दिन को समाप्त किया। और फिर सुबह को उठो तो ब्रह्मा बन के रचना रचना नहीं, नया दिन शुरू होगा ना। और दिन में विष्णु बन के पालना करना, काम काज जो भी हो। तो हमको बाबा का लक्ष्य तो था ही, तो हम लोग जाके बैठते थे बाबा के लक्ष्य के अनुसार। जो भी एक ये भी डायरेक्शन था बाबा का, सारे दिन की दिनचर्या एक दो मिनट में रिवाइज करो और देखो कि मेरे से ही कोई गलती हुई, और जो गलती हुई तो शंकर बन के उसको खत्म करो, फिर ब्रह्मा बन के नई दिनचर्या शुरू करना। तो ये लक्ष्य तो था ही हम सब। तो जब बैठ जाते थे ना, तो एक ट्यून बजता था, तो उस ट्यून पर हम ये जो स्मृति है, शंकर मास्टर शंकर है, पोता मेल देखना, ये सब कुछ हो जाता था। फिर कभी कभी, रोज नहीं, कभी कभी मम्मा एक तरफ मम्मा हैंडशेक करने आती थी, एक तरफ बाबा हैंडशेक करने आता था। वो करके फिर बाबा कहता था अभी सोने का टाइम हो गया ना, सारी चेकिंग हो गई, गुड, गुड नाइट भी हो गया। फिर सो जा राजकुमारी का गीत बजता था, तो सभी इकट्ठे ही सो जाते थे। बस जैसे मूर्ति उठी, मूर्तियां सोई। तो बाबा को बहुत अच्छा लगता था, छोटे छोटे बच्चे भी थे ना, तो बाबा को बहुत अच्छा लगता था और हम लोगों को भी अच्छा लगता था। गुड नाइट बाबा ने किया, कभी हैंडशेक नहीं भी करता था ना बाबा, तो दूर से बैठ करके ऐसे टाटा करके गुड नाइट करके जाता था, मम्मा या बाबा। तो इसी रीति से बाबा हम लोगों को कहता था कि इस स्मृति में सो, बस आज का दिन खत्म हुआ, फिर नई दुनिया, नया दिन माना नया दिनचर्या। इसीलिए हम लोगों को शुरू से ही अभ्यास है कि रात को इसी वृत्ति से सोना है, बस बाबा को याद करके बाबा के साथ हम सो रहे। अगर ऐसी नींद करें तो स्वप्न भी खराब नहीं आएंगे। और दूसरी बात कि हमारी निंद्रा में भी योग की अवस्था की वृत्ति क्या वो नैन चैन दिखाई देंगे। नैन तो बंद होते हैं, लेकिन वो जो फेस है उससे हमारे फीचर्स जो है वो योग युक्त दिखाई देंगे।
तो ऐसी नींद हमको करनी चाहिए। कहीं कहते हैं हमको स्वप्न पता नहीं, कहीं कहती है भयानक आती है, कहीं कहती है पता नहीं क्या क्या आता है, कहाँ का कहाँ, कहाँ का कहाँ पहुंच जाते हैं, समझ में ही नहीं आता है। इससे सिद्ध है कि फालतू सारे दिन में जो चलता है ना, तो स्वप्न भी जो है वो ना न वहां का होगा न वहां का होगा, आपकी पहचान भी नहीं होगी, पता नहीं किस जन्म के आप देख रहे हैं। तो स्वप्न में भी फर्क पड़ता है, और स्वप्न भी हमारी निंद्रा भी ऐसी होंगी जैसे योग युक्त होके हम सोए। तो इसको कहते हैं योगी जीवन। जो निंद्रा में भी हमारी वृत्ति जो है वो बिल्कुल ही योग युक्त हल्की फरिश्ता बन के बस जैसे उड़ रहे हैं और बाबा हमारे साथ हैं, बाबा के साथ सो रहे हैं। फिर खराब स्वप्न आएगा कैसे जब बाबा साथ में है। तो ये अभ्यास अपना करना चाहिए। और अपना पोता मेल रोज कितना टाइम लगता है? मैं तो समझती हूँ दो मिनट से ज्यादा नहीं लगता है, क्योंकि याद तो रहता ही है हमने क्या क्या किया। हमारी कोई भी ऐसी अवस्था नीचे ऊपर होती है तो वो भूल थोड़ी जाती है, वो तो बार बार आती है। तो चेक करना चाहिए सोने के टाइम। चलो वैसे पोता में लिखने में हम लोग भी सुस्त है, लिखते नहीं है। पहले तो लिखा है बाबा के आगे, लेकिन अभी कम ही लिखते हैं। लेकिन चलो लिखे नहीं, ये तो हो सकता है ना, अपने आप को तो चेक कर सकते हैं ना। तो ये एक अपना नियम बना लो कि सोते समय हमको सारे दिन की दो मिनट में, और ऐसा तो होता ही नहीं है कि कोई गया बिस्तर पर गया और टिकट कट जावे, थोड़ा टाइम तो लगता ही है, चाहे कैसा भी थका हुआ होगा तो एक मिनट तो लगेगा ही। तो एक मिनट में भी चेकिंग हो सकती है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन ये आदत डालनी चाहिए। आदत ये इतनी अच्छी है जो आपको खुशी होंगी कि मैं सारे दिन में क्या किया, क्या करना चाहिए आगे के लिए। जो बीती गलती हो गई उसको चेक करके आगे के दिन के लिए चेंज कर लो, भाई ये मैं नहीं करूंगी और उसके बदले में ये करूं। बस दो मिनट लगते हैं।
लेकिन ये अभ्यास बहुत अच्छा है अपनी चेकिंग का। और कोई भी नहीं कह सकता है मैं चाहती तो हूँ पोता में रखना, लेकिन बहुत बिजी हूँ, बिजी हूँ इसलिए नहीं रख सकते हैं। इसमें तो बिजी हो जा, जाना ही है बेड पर, पट में या घूमना तो है ही नहीं, जाना ही है बेड पर, और जाने से एक दो मिनट तो लगता ही है, तो उसमें यूज करो। उसमें बहुत अच्छा होता है अपनी चेकिंग होने से अपने आप को चेंज करने की प्रेरणा मिलती है अपने आप ही। नहीं तो सोचते हैं हाँ परिवर्तन होना तो चाहिए, चलता है, अलबेलापन आलस सब आ जाता है। लेकिन अगर ये आप नियम बना लेंगे ना, फिर देखो आपको बहुत मजा आएगा। अपनी चेकिंग करो, अपने आप को ही चेंज करो। दूसरा कोई करेगा तो मैंने कल भी सुनाया था, तो दूसरे का सुनने में बहुत थोड़ा लगता है, लेकिन अपने आप को तो जो है मन जो सच्चा है वो तो करता ही है ना, कि नहीं करता है। मन तो अपना मानता ही है कि मैंने ये गलती की है या नहीं की है, कि नहीं मानता है। अपना मन खाता है, खाता है। अब मानो कोई गलती की है हमने तो हमारा मन ही खाता है ना कि मैंने ठीक नहीं किया है। चाहे दूसरे के आगे मैं कहूँ नहीं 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 ये नहीं, ऐसा नहीं था, ऐसा था, लेकिन अपने आप को तो लगता है ना कि इतने अलबेले हैं जो लगता ही नहीं है कि मैंने रंग किया। ऐसे अलबेले तो नहीं है ना, नहीं है ना। नहीं तो आपके स्टूडेंट भी ऐसे ही होंगे। ये बहुत प्रभाव पड़ता है। जैसी टीचर होती है वैसे उसके स्टूडेंट में भी वो वाइब्रेशन जाते। ये एक नेचुरल है, कोई करता नहीं है, लेकिन देखा गया है, जहां तक हमने देखा है, जैसी टीचर होंगी ना उसमें कोई ना कोई जो विशेषता होंगी ना, चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो, अच्छी भी फैलती है और बुरी भी फैलती है। मानो टीचर का योग ठीक नहीं होगा अमृत वेले का, तो आप देखेंगे क्लास का भी योग ठीक नहीं होगा, और टीचर कह ही नहीं सकती है उसको, क्यों मन खाता है। बाहर रीति से कुकर ज्ञानी थोड़ी है। बाबा तो हम लोगों को कहता था कोई ऐसे भाषण करे ना और कोई गलती कर दे तो बाबा कहता था ये कुकर ज्ञानी है। कुकर ज्ञानी क्यों? क्योंकि वो जो होता है ना मृग, क्या कहते हैं, हाँ मुर्गा, हाँ मुर्गा। जो मुर्गा होता है ना, वो पता है क्या करता है? उठेगा, सबको बांग देगा, उठाएगा, फिर खुद सो जाएगा। तो बाबा कहता था, अगर आप भी बोलती हो, भाषण करेंगी, जिज्ञासों को जोर से समझाएंगी, ऐसे नहीं अमृत वेला अच्छा होना चाहिए, होना चाहिए, और खुद झूला झूलती रहेंगी। खैर ये भी अच्छा है कि जिज्ञासु समय होते नहीं है, लेकिन मन तो खाता है ना, मन तो खाता है ना। हाँ झूलती है तो, हाँ बहुत झूलती है, मोती चुगती है। अच्छा, बड़ी कमाल है आपकी मोती चुगने की। हाँ तो देखो, बाबा ने हमको बहुत झूले दिए हैं, लेकिन ये निंद्रा का झूला नहीं दिए हैं। बाबा ने एक बारी बहुत अच्छी मुरली में सुनाया था, तुम लाडले हो, सिकी लदे हो। तो सिकी लदे हो जो होते हैं ना, उनको माँ बाप जो है वो मट्टी में पाँव रखने, धरनी में पाँव नहीं रखने देते हैं। या गोदी में उठाएंगे, या झूले में रखेंगे, या नौकर उठाएगा, पाँव रखना धरनी में नहीं देते हैं। तो तुमको बाबा ने कितने झूले दिए हैं, आनंद का, ज्ञान का, प्रेम का, सुख का, शांति का, एक एक गुण का, एक एक शक्तियों का झूला है। इतने झूले छोड़ के फिर निंद्रा का झूला, ये तो रावण का झूला है। रावण के झूला अच्छा लगता है क्या? क्योंकि बाबा नहीं तो टाइटल बहुत देता है। बाबा कहते हैं ये योगी नहीं है, नेमीनाथ, नेमीनाथ का ग्रुप है। हमने सुना है ना, हमारी तो बहुत बाबा ने पेपर लिए, साकार बाबा ने लाड प्यार भी बहुत दिया, एकदम शहजादियों के माफिक, लेकिन चेकिंग भी बहुत करते थे। थोड़ा कोई ने कुछ किया, बाबा कहता था बोर्ड में नाम लिखो उसका, आप ही शर्म आएगा इनको। तो आपसे तो ऐसी कोई बात होती नहीं है, हा? लेकिन बाबा ने हमको सख्त बनाने के लिए, बहादुर बनाने के लिए बाबा कहता था लिखो बोर्ड पर नाम, आज इसने रोया, ये विधवा बनी आज, लिखो। यानी इतना बाबा हमको अटेंशन दिलाता था साकार ब्रह्मा। तो इतना अटेंशन अपने ऊपर देना चाहिए, नहीं तो क्या है अंत में देखो, अभी तो हम चल रहे हैं, ठीक है, कोई देखता है कोई नहीं देखता है, चल रहे हैं सभी चल रहे हैं, मैं भी चल रही हूँ। लेकिन बाबा ने एक बात पहले से ही सुनाई है कि अंत में आपकी दो लाइन लगनी है। कौन सी? एक प्राप्ति की, एक पश्चाताप की।
तो समझो उस समय हम पश्चाताप के लाइन में है तो कैसा कांद होगा हमारा। उस समय भी बाबा कहेंगा निंद्रा में झूलो, अभी झूलो, पता पड़े कितना अच्छा लगेगा। कोई हमारी सखी प्राप्ति के लाइन में खड़ी है और हम जो है वो पश्चाताप के लाइन में खड़ी है, तो अच्छा लगेगा ये। इसीलिए अपने योग को बाबा हम लोगों को पता है, कोई को नींद आती थी ना तो बाबा कहता था कि ये जो है ना सरसों का तेल, उसकी सलाई डाल के आओ। या तो कहता था कि अगर आपको नींद आवे ना तो वाइब्रेशन नहीं फैलाओ नींद का, उठ के थोड़ा चक्कर लगा के फिर आओ। और अगर आपकी नींद की आदत पड़ गई है ना, करेंगी, लेकिन आदत से मजबूर होती है फिर ऐसा जरूर होगा। तो बाबा कहता था वायुमंडल को खराब नहीं करना, उठ के, और आपकी आदत ही है, समझते हो बैठूंगी और जाऊंगी, तो आप ऐसे करो। हमने दो चार का अनुभव सुना है और हम कहते भी है उन्हों को, तो आप उठ के अव्यक्त मूल्यों का बुक या मूल्य तो सभी के पास होती है, एक पॉइंट भी आप उठ के पहले पढ़ के आओ, पढ़ के फिर उसका मनन बैठ के करो, तो मनन से नींद नहीं आएगी। कोई भी बात सोचो आप तो रात को भी नींद खुल जाती, नींद कम आती है। क्यों? सोच चल रहा है। तो अगर मुरली की पॉइंट पढ़ के और फिर आप उसके ऊपर मनन करो, फिर देखो आपकी नींद जो है वो फौरन ही खत्म हो जाएगी। हो सकता होता है ना ऐसे। तो आप ये अभ्यास करना। कई भाई बहनों ने हमको सुनाया है कि इस अभ्यास के बाद हमारी नींद जो है वो खुल जाती है। चाहे बीज रूप नहीं होते हैं, लेकिन वो जो है नींद वो मेरी खुल जाती है। वही मुरली जो है वो बार बार आती रहती है पॉइंट। तो इसीलिए किसी भी ढंग से आप ये समझो कि अमृत वेले जिस समय हमको सबको सकाश देनी है, चाहे आप एक हो सेंटर पर, लेकिन हो तो विश्व कल्याणकारी या सेंटर कल्याणकारी, विश्व कल्याणकारी हो ना, तो बैठते हैं योग में तो विश्व के कल्याण के प्रति बैठते हैं ना। तो आप विश्व के कल्याण पर तो बैठने वाली और उसकी ऐसी अवस्था होगी तो कैसे होगा?
इसीलिए आप इस बात को बिल्कुल ही समझो, एक बहुत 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 जरूरी है। इस ये आदत आप निकालो। जब मधुबन में ही कहते हैं मोती चुगते हैं, तो वहां तो पता नहीं क्या चुगते होंगे, हैं? सेंटर पर पता नहीं क्या होता होगा। ऐसे तो नहीं है वो आसन, आसन होता है ना, एक ऐसे होता है, एक ऐसा होता है। हाँ, नमाज पढ़ते हैं, अच्छा, तो नमाज पढ़ना मुस्लिम है कि आप जो नमाज पढ़ते हो? आप तो ब्राह्मण हो ना, इसीलिए अटेंशन रखो। देखो यहाँ भी रिपोर्ट है तो माना पक्की आदत है, तभी तो यहाँ भी होता है, नहीं तो यहाँ का वातावरण, यहाँ की सब कुछ, भले आप थोड़ा लेट भी हो जाते होंगे तो भी क्या है, ग्यारह बजे सोते होंगे और साढ़े तीन उठते हैं, और क्या, इतनी तो दिन में भी दिन का टाइम मिलता है, ऐसा तो नहीं है नहीं मिलता है। बातें करते होंगे आपस में तो नहीं सोते होंगे, लेकिन वैसे तो टाइम मिलता है। तो इसीलिए इस बात के ऊपर भी अटेंशन रखना। कारण क्या है कि मेरे जीवन से योगी जीवन का अनुभव होना चाहिए, चाहे सोते चाहे वो। और उसकी विधि यही है कि जो बाबा हमेशा कहता है कि हर समय भिन्न भिन्न संबंध से मेरे साथ रहो। जैसे मानो क्लास हम करते हैं तो क्लास के टाइम हमारा टीचर का संबंध है, हम स्टूडेंट है, टीचर हमको पढ़ाने आता है परम धाम से, खास मेरे लिए आता है। ऐसे नहीं भाई क्लास में बाबा आया, नहीं, मेरे से। और मुरली में भी मजा आपको तब आएगा जब आप समझेंगे कि ये मेरे से बाबा प्राइवेट बात कर रहा है। ऐसे नहीं मुरली मुरली चल रही है, कुछ नींद आई, कुछ और संकल्प भी चले, मुरली पूरी हो गई और मुरली पूरी हो गई, सार के टाइम लेके डायरी लिख दी, भाई सार तो आ गया, चलो। ऐसे नहीं, मुरली इतनी प्यार से सुननी चाहिए जैसे कोई प्राइवेट बात करे मानो, तो आप झुटके खाएंगी, यहाँ वहां सोचेंगी, दूसरी बात सोचेंगी, कहेंगी वो सामने वाला बात करने वाला कहेंगे कहाँ हो तुम, मेरे को जवाब दिया, मेरी बात सुनी, समझी। तो ऐसे नहीं समझो कि एक मुरली चल रही है, वो नहीं समझो। मेरे से बाबा खास मेरे लिए आया है और मेरे से बात कर रहा है।
बच्चे बच्चे कह के मेरे से पर्सनल, हे अर्जुन मैं हूं। इसीलिए गीता में देखो बेचारों ने एक करके तो राइट किया है कि एक ही अर्जुन दिखा है, युद्ध चल रही है, इतने लोग आमने सामने खड़े हैं और बेचारा अर्जुन ही सुन रहा है, दूसरे के कान में ही नहीं जा रहा है। लेकिन इसका अर्थ ये है कि हर एक अपने को मैं अर्जुन हूं, मेरे से पर्सनल बाबा बात कर रहा है। इस विधि से आप मुरली सुनो, फिर देखो आपको कभी भी सुस्ती नहीं आएगी। पर्सनल बात कोई भी किससे करता है, घंटा घंटा भी करता है, उस समय नींद आती है, उस समय यहाँ वहां बुद्धि जाती है, तो उसी बातों में होती है। तो बाबा भी मेरे से बात ही करता है ना, उस विधि से सुनो। और दूसरा, मुरली सुनते समझो बाबा कहते हैं आप आत्मा परम धाम में थी, परम धाम से यहाँ आई। कभी सूक्ष्म वतन का कहता है, कभी परम धाम का कहता है, कभी सर्विस का कहता है, कभी योग का कहता है। भिन्न भिन्न पॉइंट से एक ही मुरली में होती है। लेकिन जिस समय मुरली सुन रहे हो, बाबा मेरे से बात कर रहा है, जैसे बाबा कहे परम धाम, तो आपकी बुद्धि परम धाम में सैर करने जानी चाहिए। और बाबा कहे परम धाम से बच्ची यहाँ सृष्टि पर पाठ बजाने आए, तो नीचे आओ, पहले परम धाम में अनुभव करो, मैं परम धाम से यहाँ साकार वतन में आई हूँ। अच्छा, बाबा सतयुग की बात करता है, तो हमारी आत्मा में संस्कार तो है ना, सतयुग में कितने बारी गए हैं, गए हैं क्या भी जाना है, गए हैं ना कितने बारी, अनगिनत बार। तो छप छपा हुआ होगा ना सतयुग आपके अंदर। तो जिस समय मानो बाबा सतयुग की बात करता है, उस समय अपनी बुद्धि वहां ले जाओ, बहुत मजा आएगा, जैसे सारा चक्कर का सैर करके बाबा ले आए मेरे। सतयुग में चली जाओ, सतयुग की बात हो वे सतयुग में, परम धाम की हो परम धाम में, सूक्ष्म वतन की हो फरिश्ता बन के सुनो, चले जाओ सूक्ष्म वतन में। और सेवा की बात हो तो वर्ल्ड में चक्कर लगाओ सेवा के लिए। तो इसी रीति से अगर हम मुरली सुने और सुनाए भी, अगर हमारे में को मुरली का इतना रस नहीं है, अनुभव ही नहीं है, तो दूसरों को सुनाने के टाइम भी इतना रस नहीं होता। जितनी अपनी अवस्था होती है, मुरली का महत्व होता है, उतना दूसरे को आप वाइब्रेशन से वो दिला सकती हो रस।
ऐसे नहीं, वो तो इस कॉलेज और स्कूल में भी वो कई भाषण पढ़ते हैं, करते हैं, ऐसे ये भी मुरली पढ़ ली, ऐसा नहीं। मुरली का महत्व समझो, समझो हम बाबा के साथ अभी घूमने जा रहे हैं बुद्धि से। चारी धाम, चारी युग, चार ये जो है सेवा के योग के, बस जो जिस समय बाबा योग की बात करे ना, भाई बीज रूप हो जाओ, कर्मातीत हो जाओ, एक सेकंड भी उस अनुभव में चले जाओ और फिर नीचे आओ, फिर बाबा कहाँ ले चला वहां जाओ। इतना मजा आएगा आपको मुरली में, इतना मजा आएगा। जैसे बाहर घूमने जाते हैं ना तो रिफ्रेश होके आते हैं ना, ऐसे आपको ऐसे लगेगा जैसे बुद्धि से हम सैर करके आए, बहुत अच्छा लगेगा। तो मुरली भी इसी विधि से सुनो और इस विधि से औरों को सुनाओ। ऐसे नहीं बस चल पढ़ ली, हाँ बाबा कहता है ये करो, बाबा कहता है ये करो, बाबा ने ये कहा है, बाबा ने ये कहा तो है, लेकिन अनुभव कराना है या कहा है कहा है बस। तो अनुभव करो और कराओ, ये योगी जीवन के लक्षण है। जीवन है हमारी जी योगी। योग लगाने वाले चार घंटे योग लगाए, अमृत वेले योग लगाया, ट्रैफिक कंट्रोल में थोड़ा कंट्रोल किया, आधा किया आधा नहीं किया, शरीर से तो ठहर गए, लेकिन मन कहाँ चला भी गया, वो भी पूरा हुआ, तीन मिनट पूरे हो जाते हैं, चल पड़ते हैं। लेकिन जो भी टाइम हमारा मुकर्रर है, मिलता है, उसमें हमने पावरफुल कुछ फायदा लिया। तो योगी जीवन माना बीच बीच में निकालो। हमने एक क्लास कराया था फॉरेनर्स को, उनको बहुत पसंद है, तो बाबा की बातें अपनी बातें थोड़ी है। तो बाबा ने एक टाइम पर कहा था, कई बच्चे, क्योंकि फॉरेन वाले बहुत बिजी रहते हैं ना, उनको जॉब भी करनी पड़ती है, सेंटर भी संभालना पड़ता है, बेचारों का अनुभव सुनो आप, हम जाते हैं उनको देखते हैं, खाना बनाने की उनको टाइम नहीं होती, लेकिन वो क्या करते हैं बेचारे, सुबह को क्लास कराया, उठ के तैयार होके क्लास कराया, और क्लास से उठे तो जॉब जाओ नौकरी पर। तो क्या करते हैं, जो शनिवार इतवार छुट्टी होती है ना, तो शनिवार इतवार ब्रेड बना के, सलाद बना के, ऐसी चीजें बना के वो फ्रिज में रख देते हैं, छह दिन वो ही खाते हैं।
आटा भी गूंद के रखेंगे, टाइम ही नहीं होता है। रात्रि को कभी कभी खाना गरम बनाएंगे, बाकी तो ब्रेड और ये और वो बस वो ही चलते। हम लोग आश्चर्य खाते थे, हम अगर रोज ऐसे खाएं तो कहें अभी तो दिल भर गई है ऐसे, लेकिन वो इतना करते हैं, बाबा से प्यार, सेवा से प्यार, और जाप जरूर करना है। बाबा ने कहा है उन्होंने जाप करना ही है, सेंटर उसी से चलता है, तो छोड़ भी नहीं सकते। तो इसी रीति से वो लोग इतना जब कर सकते हैं तो हमारे को तो टाइम मिलता है, हम क्यों नहीं कर सकते हैं। फिर भी बाबा कहते हैं अगर मानो आप कहते हैं नहीं मेला किया ना, मेले में तो सोने की भी फुर्सत नहीं मिली, सोना ही नहीं मिला तो योग क्या लगाए, भाग दौड़ भाग दौड़, मेला पूरा होगा फिर कहेंगे अभी योग लगाएंगे। उस दिनों में तो बहुत बिजी थे। तो बाबा ने बहुत अच्छी बात सुनाई। बाबा ने कहा इकट्ठा टाइम नहीं मिलता है, कोई हर्जा नहीं, लेकिन आप बीच बीच में, जैसे मानो आप बहुत बिजी हो, अगर आपको प्यास लगेंगी तो पानी पीने जाएंगी या नहीं करेंगी, निकालेंगी ना, कितने भी बिजी हो पानी तो पिएंगी, जो भी काम होता है वो जरूरी वो तो करेंगी ना, कि वो भी नहीं करेंगे, उसके लिए भी तो टाइम निकालते हैं ना, एक मिनट दो मिनट तीन मिनट निकालते हैं ना। तो बाबा ने कहा जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, तो छोटे बच्चे जो है वो मनी बॉक्स नहीं, वो तिजोरी रखते हैं, गोलक, गोकल, गोलक क्या कहते हैं उसको, हाँ वो रखते हैं ना। अभी इकट्ठा सौ रुपया तो माँ बाप उसको देंगे ही नहीं, पांच देंगा दस देंगा, चलो कितना भी लेंगा, लेकिन वो थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करके और कितना खुशी से आपके पास आता है, कहते बहन जी दीदी जी मेरा भोग लगा दो, मेरे इतने पैसे इकट्ठे हो गए हैं, मेरा भोग लगा। आते हैं ना, आपको अनुभव होगा। कहीं जो है वो बच्चे मधुबन में भी ले आते हैं, आप टीचर्स भी बच्चों की वो ले आते हो। तो बाबा ने कहा उन्हों इकट्ठा सौ रुपया नहीं मिलता, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके वो मनी बॉक्स रख करके इकट्ठी करते हैं ना मनी, थोड़ी थोड़ी करके ही करते हैं ना। तो आप टाइम बॉक्स बनाओ, मनी बॉक्स तो वो बच्चे छोटे बनाते हैं, और टाइम बॉक्स बनाओ, उसमें बीच बीच में एक मिनट भी पावरफुल योग लगाओ, एक मिनट।
चलो एक मिनट बीच में निकाला, दो घंटे के बाद एक मिनट निकाला, और एक मिनट अगर आपने पावरफुल योग लगाया, उसका प्रभाव दूसरे घंटे पर पड़ता ही है। देखने में ऐसा आएगा कि आपने एक मिनट निकाला, लेकिन वो आदत भी पड़ जाएंगी आप। तो बाबा ने कहा बहुत बिजी है, चलो होते नहीं है इतना बिजी, लेकिन चलो इतना है। तो भी बाबा ने कहा कि अपना टाइम बॉक्स बनाओ और रात्रि को चेक करो कि एक एक मिनट करते भी हमारे कितने मिनट हो तो गए, नील तो नहीं हुआ ना, खाली खाता तो नहीं हुआ ना, भरा ना कुछ। और आदत पड़ जाएंगी आपकी तो एक मिनट के बजाय दो मिनट भी निकल आएगा। शौक होता है ना, जिस चीज का शौक होता है उस चीज के लिए टाइम नहीं मिले ये हो ही नहीं सकता। पंजाबी में कहते हैं ना, जहां चाह होती है ना वहां राह जरूर मिलती है। चाह वाले को राह नहीं मिले ये होता ही नहीं है। अगर हमारी रुचि हो गई एक मिनट भी निकालने की, मेरे को जमा करना ही है, तो आप देखेंगे आपकी आदत ऐसी अच्छी हो जाएंगी जो आपको रस बैठ गया ना किसी भी चीज का, तो टाइम निक, निकलता नहीं है, टाइम निकाला जाता है। कभी भी आप सोचो ऐसे अच्छे काम के लिए आपको टाइम कभी भी नहीं मिलेगा, माया भी तो साथी है ना, लेकिन आपको रस बैठ जाएगा तो आप निकालेंगे जरूर, और निकल भी आएगा, निकलता है, ऐसा कोई बिजी नहीं है। जब शरीर के काम के लिए टाइम कितना बिजी होते भी निकाल सकते हैं, तो ये आत्मा के लिए नहीं निकाल सकते हैं क्यों? निकल सकता है, सिर्फ लगन होनी चाहिए और रस आना चाहिए। योगी जीवन है मेरी, तो योगी जीवन में तो निरंतर होना चाहिए ना। ऐसे ही बस दो घंटा योग किया हम खुश हो गए, आज तो मेरा योग बहुत अच्छा लगा, दो घंटे मुझे पता ही नहीं पड़ा, बहुत अच्छा। ये बीच बीच में अभ्यास नहीं है ना, तो बीच बीच में ये बैठना निकालना ये बहुत अच्छा है, लेकिन लक्ष्य ये रखो कि मुझे निरंतर योगी बनना है। क्या करना है? योगी जीवन बनानी है बनानी है, बनी हुई है, हाँ बनी हुई है, लेकिन अंडरलाइन करना है। तो निरंतर योगी हो, ऐसे नहीं दो घंटे का योग लगाया, वो तो कई योग लगाते हैं, लेकिन हम जीवन वाले, ठीक है। अच्छा।